तो guys welcome back to the new video भाई आज का टॉपिक हमारा सेम है बिग बॉस पर आज हमने जो बंदे पकड़े ना वो बहुत ही ज्यादा स्पेशल है, जैसे अविनाश, फलक, जिया। भाई इन लोगों के कांड ही कुछ ऐसे थे कि हमको एक डेडिकेटेड वीडियो बनानी पड़ेगी भाई इनके लिए। तो स्पेशली अब स्टार्ट करते हैं भाई अविनाश से। तो भाई अविनाश का मतलब होता है जिसको कोई ना हरा पाए, पर जैसा इसका करियर चल रहा है इसको नाम बदल के सत्यानाश रख लेना चाहिए और सरनेम सचदेव नहीं झूठ देव रख लेना चाहिए। अविनाश को कुछ भी काम करने से पहले ये नहीं सोचना पड़ता कि भाई चार लोग देखेंगे तो क्या बोलेंगे, क्योंकि भाई चार लोग क्या, एक बंदा भी इसको नहीं देखता। What is common between Avinash and a Muslim uncle? Three unsatisfied wives. अरे नहीं नहीं भाई, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था। मुस्लिम अंकल अविनाश से दूर रहते हैं क्योंकि उनके धर्म में सूअरों के पास जाना मना है। मुझे पता है भाई कास्टिंग काउच बहुत ही खराब चीज है, पर इसको देख के तो लगता है इसके साथ होना चाहिए। अविनाश अपने घर का रेंट कैसे भर रहा होगा, कार्ड से या फिर कैश से? भाई ये तो नहीं पता, पर आजकल तो Elvish भाई की गालियों से भर रहा है। अविनाश किसी भी डेटिंग साइट पे आपको नहीं मिलेगा क्योंकि डेटिंग ऐप्स पे रिलेशनशिप स्टेटस में थ्री टाइम डिवोर्सी का ऑप्शन नहीं है। अविनाश कोई भी पेट नहीं पालता भाई, क्योंकि उसने एक्टर होने की गलतफहमी पाल रखी है। अब भाई सब ये कह रहे हैं कि Elvish भाई का सबसे बड़ा दुश्मन अविनाश है, पर मुझको ऐसा नहीं लगता, क्योंकि दुश्मनी बराबरी वालों से की जाती है, कुत्तों की तो सिर्फ ट्रेनिंग होती है। भाई मैंने बहुत देखा है कि फलक और पूजा को अविनाश बहुत पसंद है, एंड I was like कि हाँ आंटीज को तो ये पसंद आएगा ही, डेली सोप जो करता है। Avinash is the main reason for low IQ of Indian aunties. ये खुद को एक्टर बोलता है और एक सीन में जितना बैकग्राउंड म्यूजिक और ट्रांजिशन इसने यूज करा ना, उतना तो एक यूट्यूबर अपनी पूरी जिंदगी में यूज नहीं करता। भाई किसी मीडिया हाउस ने ये लिखा था कि अविनाश की डेथ हो गई है। अब मैं नहीं, अभी तो सिर्फ सेल्फ रिस्पेक्ट मरा है वो थोड़ी। I wish Avinash घर के अंदर रहे, ज्यादा से ज्यादा टाइम अंदर रहे, क्योंकि जब वो बाहर आएगा ना तो वो सहन नहीं कर पाएगा जो भाई की ऑडियंस उसके साथ करने वाली है। दे से अविनाश ने बिग बॉस को खुद से फेमस कर लिया। भाई फेमस का तो पता नहीं, पर एक चीज बहुत ज्यादा क्लियर है कि इसने दिल्ली एनसीआर से तो खुद को बैन करा लिया लाइफ टाइम।
सो गाइस अब बात करते हैं अपनी प्यारी फलकनास। नॉर्मल लोगों के ब्लड में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और हीमोग्लोबिन होता है, पर फलक के ब्लड में सिर्फ गद्दारी है।
Oh my God!
हमारी फलक दीदी ने बचपन में ही डांस सीखना शुरू कर दिया था और अब बिग बॉस के घर में वो पूजा भट्ट के इशारों पर नाचती है। फलक दीदी के पापा उनको बचपन में ही छोड़ के चले गए थे। उनकी मम्मी ने एक सुसाइड अटेम्प्ट भी कर रखा है और उनकी जो छोटी बहन है उन्होंने अपनी मम्मी पे ही एलिगेशन लगा रखे हैं और उनका भाई तो उस टाइम जेल में था। हाँ तो फलक जी आप कुछ कह रहे थे परवरिश के बारे में। और गाइस एक बहुत ब्रेकिंग न्यूज है, आपको पता नहीं शायद से हमारी फलक दीदी द केरला स्टोरीज में भी थी। नहीं नहीं नहीं, मूवी में नहीं थी, ये तो लड़कियों का ब्रेन वॉश करती है। फलक ऑफ कैमरा जैसी भी हो पर ऑन कैमरा वो अपना बेस्ट शॉट देती हैं, तभी और रोने के लिए कैमरे के आगे आ जाती हैं।
मैं एक बात बोलूं, हमें बहुत फक्र है कि हमने पांच महीने उसको बहुत खुशी दी है। काश हम उससे पहले मिले होते और जितना साल वो जी है ना बच्ची, हम उसको शायद और खुशी दे सकते। सीना ठोक के ये बात बोलती हूँ मैं।
हाँ हाँ सही कह रहे हो, आपके यहाँ तो बकरे को भी हलाल करने से पहले खिलाया पिलाया जाता है।
मुझे तुम अच्छी लगती हो। ये फीलिंग सेकेंड वीक से ही शुरू हुई और वो धीरे धीरे अपनी पेस के हिसाब से बढ़ती गई।
और मुझे ये चीज़ बोलनी चाहिए तुम्हें, क्योंकि अगर मैं कल यहाँ से चले जाता हूँ तो तुम्हें ये चीज़ पता होनी चाहिए।
ये बंदा एक वाइफ, एक मंगेतर और दो गर्लफ्रेंडों को धोखा दे चुका है और फलक इस पे फुल लाइन दे रही है। खैर फलक जी आपको क्या दिक्कत होगी, आपके यहाँ तो चार वाइफ चलती हैं, इसके पापा की भी दो वाइफ थी। फलक की फैमिली में ना सभी लोग एक्टर्स हैं नो डाउट। हाँ तभी एक अच्छी फैमिली के होने की एक्टिंग बहुत आसानी से कर लेते। जब ये चिल्लाती है ना तो ये लगता है इतने हजार सालों का क्या फायदा हुआ मैं एप से इंसान बन के, तब रहना इसे जानवरों की तरह है। फलक दीदी अगर एक्टर नहीं होती ना तो एक लॉयर जरूर होती, पूरे टाइम जिया और अविनाश की साइड जो लेती रहती है।
तो उसके लिए मुझे नहीं लगता इंसान को तैयारी करनी पड़ती है। इंसान तैयारी उस चीज़ की करता है जो वो दिखाना चाहता है, बट फलक जो है वो वही है, जो अंदर दिख रही है वो बाहर भी वही है।
फलक की मम्मी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि जैसी वो ऑन स्क्रीन है वैसी ऑफ स्क्रीन है। अगर ये सच है तो इतने गर्व से कहने वाली बात तो नहीं है आंटी जी। फलक ने आज तक 18 टीवी शोज में काम करा है एंड what a coincidence, क्योंकि नॉमिनेशन में उसे वोट्स भी उतने मिलते हैं। और गाइस एक चीज और, जितना डिफरेंस Elvish भाई और फलक की वोट्स में है उससे ज्यादा डिफरेंस उन दोनों की नेटवर्थ में है।
सो, जो सोच रहा है कि वो जिया को नहीं जानते, तो भाई मैं उनको बता दूं तुम लाइफ में कुछ भी मिस नहीं कर रहे, अपने मौत से जिंदगी काटो, ये वैसे भी एग्जिस्ट नहीं करती। भाई जो लोग जिया को नहीं जानते मुझे तो उनसे बहुत ज्यादा जलन हो रही है। मतलब भाई कोई कचरा नहीं है तुम्हारे दिमाग में। भाई जिया को इस बात का बहुत ज्यादा घमंड है कि उसकी पहली बॉलीवुड मूवी वेद एक ब्लॉकबस्टर थी। तुम भी शायद यही सोच रहे होगे कि उस वाली मूवी में ये कहाँ थी। और भाई तुम्हें ये बता दूं ये मूवी जिया शंकर की वजह से नहीं, रितेश और जिनीलिया की वजह से सुपर डुपर हिट हुई थी। तो भाई इस कांड के बाद ट्विटर पे hashtag shame on you Jiya trend कर रहा था। चलो इसी बहाने पहली बार ट्रेंडिंग सेक्शन में तो आई बहन। तो भाई जिया ने भाई को पानी में साबुन मिलाकर पिला दिया और उसके बाद हंसने लगी। तो भाई मेरा क्वेश्चन तेरे से यह है कि जब तू अपनी मम्मी के पेट में थी तो तेरी मम्मी ने पानी में क्या मिला के पिया था? इतनी खराब हरकत करने के बाद भी जिया को कोई भी रिग्रेट नहीं था और अविनाश के साथ जाके हंसने लगी। पर इसके माँ बाप तो बेचारे रो रहे थे कि इसको पैदा क्यों करा। भाई लोग बोलते हैं जिया घर की सबसे छोटी कंटेस्टेंट है। भाई मैं ये नहीं सोचता, मेरे को लगता है जिया से भी छोटी एक चीज है बिग बॉस के घर में, जो कि जिया की सोच। सो भाई हर माँ बाप का यही सपना होता है कि उनके बच्चे उनका नाम रोशन करें। तो भाई जिया की मम्मी से मैं यही बोलना चाहता हूँ, सॉरी आंटी, हर सपने लाइफ में पूरे नहीं होते, कुछ कुछ को त्याग देना चाहिए। अगर किसी माँ को अपने बेटे को ये सिखाना हो ना कि कैसी लड़कियों से दूर रहना है, तो भाई Jiya is the perfect example. Fukra भाई को ये लग रहा है कि जिया ने उनका नेचर देख के उनसे दोस्ती करी है। फुकरा भाई, जिया ने आपका नेचर नहीं, आपके वोट्स देख लिए और आपका पैसा देख लिया। जिया को कभी भी घर में किसी ने कुछ खाते हुए नहीं देखा। अब इसको भूख नहीं लगती क्या? नहीं भाई, ये सिर्फ अटेंशन की भूखी है। जिया इस घर में जितने दोस्त बदल चुकी है ना, अविनाश ने अपनी पूरी लाइफ में उतनी लड़कियां नहीं बदली।
हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है।
भाई मैंने अपनी पिछली वाली वीडियो में ये बोला था ना कि घर में नौ कंटेस्टेंट है और एक विनर, उसको मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा। घर में आठ कंटेस्टेंट है और एक विनर, क्योंकि एक तो ऑडियंस ही है। इसने Elvish भाई को पानी में साबुन मिलाकर पिलाया। भाई thank God ये लड़की थी, वरना भाई इसको बताते कि हाथ साफ कैसे करते हैं बिना हैंड वॉश के। Elvish भाई के फैंस बहुत ही ज्यादा गुस्से में थे क्योंकि बिग बॉस इस टॉपिक को बहुत ही लाइट वे में लिया। तुम ये सोचो साबुन का पानी कितना ज्यादा टॉक्सिक होता है। भाई पानी कितना भी टॉक्सिक हो, जिया से टॉक्सिक तो नहीं होगा। Elvish भाई ने बोला हमारे यहाँ पे पानी पिलाना धर्म का काम होता है। क्या भाई आप भी उनसे बात कर रहे हो जिनका कोई दीन ईमान नहीं है? अविनाश, जिया, फलक Elvish भाई से बहुत ज्यादा हेट करते हैं, पर भाई उनको ये नहीं पता Elvish भाई उनके लिए क्या क्या कर रहे हैं। इन जैसे इररिलेवेंट एक्टर्स के लिए वो भंडारा करवाते हैं।
देख लिया होगा अभी तक। तो सबसे पहली बात, बहुत बुरा लग रहा है दिल से कि Elvish भाई की आंखों में आंसू थे।
और मतलब उनको सहारा देने के लिए या फिर ये कह लो उनके साथ में हम लोग नहीं थे।
आँसू नहीं मैं तो मुझे तो लग रहा है वो फ्रस्ट्रेशन थी जो मतलब अंदर रह के आ गया ना।
मैं जेन्युइन सबको एक बात बोलना चाहूँगा, सबसे पहली बात, एलविश भाई किसी की बात पे नहीं रोए थे।
हम्म हम्म
एलविश भाई अपनी मम्मा को देख के उनके आँखों में आँसू आ गए, इसलिए वो इमोशनल होते किसी की बात से तुम्हें लगता है कि भाई हमारा भाई किसी की बात से ऐसे आँखों में आँसू लेगा?
हम्म हम्म
नहीं। बेशक उन्होंने भी मान लियो लास्ट में कि भाई उनकी गलती है, पर भाई वो ऐसे आँखों में आँसू लाएँगे, वो तो उन्होंने आंटी से इन टाइम दूर रहे नहीं।
हम्म हम्म,
अगर रहे भी हमारे साथ ट्रिप पे तो भाई हम लोग होते थे सारे।
वही वही। हम्म, ट्रिप कितनी होती है? एक हफ़्ते की डेढ़ हफ़्ते की बस।
अब वो ये ना इतने दिन हो गए वहाँ पे अकेले ना फ़ोन,
हम्म, और मेन बात यह है कि हम लोग वो ये सेम लोग हैं। और वहाँ अलग सिस्टम है।
और भाई वो ये ना फ़ोन भी नहीं है कि वीडियो कॉल पे बात करें तो पहली बार देखा इतने दिनों में तो उनको ऐसा लगा।
हम्म हम्म
वो फ़ोन पे कह भी रहे थे कि भाई मेरी मम्मी पतली हो गई, तो वो वाला पॉइंट भी मेरे को काफ़ी क्यूट लगा।
हम्म हम्म लगा।
सलमान भाई ने आज जो डांट लगाई, देखो उसको देखने के ना दो तरीके हैं।
हम्म हम्म।
एक पर्सपेक्टिव ये है कि भाई ने जो समझाया वो एज अ बड़े भाई बिग ब्रदर उन्होंने बिल्कुल सही समझाया।
हाँ बिग ब्रदर होके समझाया। हम्म
और एक सेकंड पर्सपेक्टिव ये देख सकते हैं कि भाई उन्होंने थोड़ा ज़्यादा कर दिया,
हम्म, मतलब थोड़ा टारगेट कर दिया ज़्यादा।
टारगेट ज़्यादा कर दिया कि अगर मैं ये देखता हूँ कि बहुत कुछ देविका ने भी, बेबी का है ना, मैं तो बेबी का, तो भाई बहुत कुछ बेबी का भी बोलती थी, बहुत कुछ ऐसे ही तो बाकी सारे लोगों ने भी बोला है, पर भाई आज भाई को थोड़ा सा ज़्यादा टारगेट कर दिया।
हम्म बेबी का है। हम्म हम्म। मतलब मुझे लगा नहीं वो साबुन पिलाने वाली को अगर कुछ कह भी दिया भाई ने तो गलत है वो नहीं लगा भाई पता नहीं ठीक है।
और बाकी तो देखो ये ना, ये हमारे वो सही कह रहे हैं, वो हमारे स्लैंग में है और जिस तरह से हम बात करते हैं ना हमारे बहुत नॉर्मल है।
हम्म हम्म हम्म। मतलब वो मेरे ख्याल से ना मुंबई वाले साइड समझ नहीं आएगी लोगों को तो अपना दिल्ली गुड़गांव पंजाब साइड के लोग हैं।
हाँ अब जैसे कि मुंबई के लोगों अगर गाली गलोच वाली बात आए, मैं माना चलो गाली वाली गलत होती है, पर यहाँ ना दिल्ली गुड़गांव में ये बहुत नॉर्मल चीज़ है, तो हम लोग ऐसा इतना कोई बुरा भी नहीं मानते।
हम्म हम्म
और बम्बू वाली बात और ये नॉर्मल है हमारे लिए अगर देखा जाए तो।
हम्म हम्म।
और जहाँ पे हम आपस में बैठते हैं ना, हम भाई इसके इंटू हंड्रेड बातें करते हैं, उस लेवल की बातें करते हैं, तो वही वाली बात है, उनको आदत भी वैसी हो चुकी है कि हम में से आपस में कोई भी हम बुरा नहीं मानता, हम कितना भी मजाक कर ले, कितना भी एक दूसरे को कुछ भी कह ले,
हाँ वो तो है। हम्म। और मेरे ख्याल कुछ गाली वाली नहीं थी वो ऐसी था कुछ। तो खामा हाँ हाँ।
अरे भाई वही है, फ्लो फ्लो में निकल जाती है। और बाकी वो हमेशा ये बात क्लियर करते हैं कि भाई मैं ये मीन नहीं करता।
हम्म
तो भाई मेरा सलमान खान से सिर्फ एक यही वो था कि भाई एक बार आप पूरी क्लिप देखो, आपने डांटा चलो ठीक है भाई की तरह से डांट दिया, फिर कुछ भी आपको जो बोलना था आपने बोल दिया, पर ये देखो कि वो हमेशा यही बोलते हैं कि भाई मेरी इंटेंशन वो नहीं है।
हम्म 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 हम्म
वो हमेशा ये कहते हैं कि भाई अब मैंने बोला यूँ थोड़ा ना कि मैं कर ही दूंगा, मेरी इंटेंशन वो होती नहीं।
हम्म। पर अब वो देखे ना देखे पर मेन बात यह है कि जिस उस पे बोला ना मुझे तो ये लगा भाई सही बोला।
बाकी
कोई साबुन पिलाएगा तो भाई इतना तो बनता है।
और बाकी भाई देखो साफ सीधी बात है, हमारे भाई ने चलो अपनी गलती मानी और जाके कन्फ्रंट करा कि भाई मैंने बोल दिया था सॉरी।
हम्म हम्म। बहुत बड़ी चीज़ है भाई गलती मान ली अपनी नहीं तो घर में ऐसे लोग हैं गलती नहीं मानते अपनी।
भाई ये वाली बात है कि बहुत लोगों में आदत होती भी नहीं।
हम्म हम्म
और बाकी भाई तुम देख रहे हो कि भाई कितने डाउन टू अर्थ है, हर चीज़ है, भाई ने अपनी गलती मान ली है, मैटर सॉल्व है।
हम्म हम्म। पर अब भाई अब सपोर्ट खींच दो।
बाकी ऐसे कोई आपको भाई हमेशा हमारे साथ खड़ा होना पड़ेगा, आप हमेशा खड़े भी हो। हमने ये देखा है कि आज जो हुआ, आपने सिर्फ दो घंटे में ट्विटर पे trending one all over India, आपने करा दिया।
हम्म
तो भाई ऐसी भाई को प्यार बनाए रखो, ऐसी हमेशा सपोर्ट करते रहो। हम बाकी कोशिश करेंगे कि भाई भाई के व्लॉग्स टाइम पे आते रहे, सारी चीजें टाइम पे हो।
हम्म।
बाकी भाई सुनो, सपोर्ट बनाए रखना है, ट्रॉफी लेके आनी है, एक हजार एक गाड़ी, सिस्टम हैंग।
ट्रॉफी लानी भाई।
और बाकी लास्ट मैसेज सबके लिए यही है, जो भाई एलविश आर्मी के बारे में बोला, तो भाई पहले तो वो भाईचारा है, सबसे मेन बात वो भाईचारा है।
हम्म।
हम लोग ऐसे कोई पेड़ या फिर वैसे कोई वो नहीं है, वो भाईचारा है, सिस्टम भाईचारा, ठीक है।
हम्म। कोई आर्मी वार्मी नहीं है भाई भाईचारा वो। हम्म।
और बाकी गाइज थोड़ा ठीक है, अब जो हो गया हो गया, अपने मौज मस्ती काटो, एलविश भाई भी नॉर्मल हो जाएंगे।
अब उस चीज को भाई सपोर्ट में कन्वर्ट कर दो मतलब ट्रॉफी लानी अब तो ये लगा लो।
ट्रॉफी लेके आने भाई, उस दिन अब हम जाके हल्ला मचाएंगे, जिस दिन हम एयरपोर्ट से निकलेंगे और घर तक अपनी ट्रॉफी लेके आएंगे, तो उस दिन हम मुंबई वालों को दिखा देंगे कि भाई चीज क्या है।
हम्म।
हम यहीं पे वीडियो को खत्म करते हैं।
रेडी हो जाओ वोटिंग स्टार्ट।
और बाकी भाई खूब प्यार बरसाओ, किसी को कोई हेट नहीं, किसी को भी कोई हेट नहीं, सारे अपने भाई हैं। तो भाई ऐसी लाइक सब्सक्राइब शेयर, और डिस्क्रिप्शन में आपको सेकंड चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां पे अपना बहुत ही कड़ा रोस्ट आने वाला है, प्लस Instagram के लिंक से आप वहां जाके फॉलो कर सकते हो। तो भाई यही वीडियो को खत्म करते हैं, टाटा बाय बाय।